जूजने का मेरा कोई रादा न था, मोड़ पर मिलेंगे, इसका वादा न था, रास्ता रोक कर खड़ी हो गई, ये लगा जिन्दगी से बड़ी हो गई, मौत जिन्दगी से बड़ी कैसे हो सकती है, रास्ता रोक कर खड़ी हो गई, ये लगा जिन्दगी से बड़ी हो गई, मौत की इम्र क्या दो पल भी नहीं जिन्दगी सिलसला आज-कल की नहीं मैं जीवर जिया मैं मन से मरू देखिए कभी का मन मैं जीवर जिया मैं मन से मरू लोट कर आऊंगा कूछ से क्यों डरू तू दबे पाओ चोरी छिपे से ना सामने वार कर फिर मुझे आजमा मौक से बेखबर जिन्दगी का सफर स्वाम हर सुरमई रात बंसी का सफर बात ऐसी नहीं कि कोई गम ही नहीं बात ऐसी नहीं कि कोई गम ही नहीं दर्द अपने पराये कुछ कम भी नहीं प्यार इतना प्राइयों से मुझको मिला नापनों से बाकी है कोई गिला हर चुनोती से दो हात मैंने किये आधियों में जलाए है पुष्टे दिये अगर तबलिदानों से अरजिती हस्वतंतरता शिरस्वेद शौरित से सिंचिती हस्वतंतरता प्याग तेज तक भल से रक्षिती हस्वतंतरता दुखी मनुजता के हित अरफित यस्वतंतरता इसे मिटाने की साज़िश करने वालों से कहदो चिनगारी का खेल बुरा होता है औरों के घराग लगाने का जो सपना वह अपने ही घर में सदा खरा हो जो कृष्ण रूप में थूट पड़ी थी जिसको छूकर मा के करकी करिया पग की लड़िया चट-चट तूट पड़ी थी पांच जन्य का भैरव स्वरसन पलप उठा आखुद्ध सुदर्शन अर्जुन का गांधी वफीम की गदा धर्म का धर्म डट गया अमर भूमी में समर भूमी में धर्म भूमी में कर्म भूमी में गूज उठी गीता की वाणी मंदल में जनजन कल्यारी अपर अजान विश्वन पाई शीश चुका कर एक धरोहर कौन दार्शन इक दे पाया है अब तक ऐसा जीवन दर्शन कालंदी के कलकचार पर कृष्ण कंट से गूजा जो स्वर अमर राग है कोटी कोटी आकुलरदयों में सुलग उठी है जो जनगारी अमर राग है बारत रत्न माजी पंद प्रदान अटल बिहारे वाच्पै यांच नुक्तस निदन जाला त्यांचा निदनाची वारता देश भरामधी पसरली देशावर शोककला पसरली आनि अनेक पैलू त्यांचे पुन्हा जागुर जाली अटल बिहारे वाच्पै वगंजी रुषी तुल्ले वेक्ति मात्व भाजब मदला सर्वात जस्ट वेक्ति द्व भाजब मदली आतिशे बुद्धिवान वेक्ति महनों त्यांच नाव लोगी गाई तीन वेला देशाचे पंतप्रदान धालीले अटल भिहारे वाजपए तेरा महिने तेरा दिवस अनि पाच वर्ष आसा त्यांचा पंतप्रदान पदाचा तीन वेलेस्टा हाँ कारिकरद पनाई अटल भिहारे वाजपई यांचा अनेक अठोनीना उजाला अस संपुर्ण देश भराबरतुन मिलता है पन अटल भिहारे वाजपई यांची सेम छबी त्यांचा प्रत्ते कुरती मदे अटल भिहारे वाजपई दिस्यो नेतो असे एक व्यक्ति मा जसो बता है आणि तेंच नावाई टेक्चंद खुबानी कोपरगाउत अलुगेत लेत अतीशे बुद्धिवान वेक्ती पन तेंच संपुर्ण जीवन अटल भिहारी वाजपे याना पाहाद तेंची कृती करताच ते वेथित करताच तेंच संपुर्ण जीवन अटल भिहारी वाजपे शाटी अगदे अरपन केले सरकाहे मनुनाच तेंच अटल भिहारी वाजपे यान्च निधन जाल आणि टेक्चंद खुबानी सुदा अक्षर्षा कोश्च ललित दुखाचा डूंगर तेंच समोर उभाए अटल भिहारी वाजपे यान्च प्रतिकृती असल्या सरकाहती नेमी वावरत अस्तार किम्बवना कोपरगावनी नगर जिल्लातले अटल भिहारी वाजपे मनुनाच तेक्चंद खुबानी यान्च एक वेगडिव ओड़काहे अपन तेंचा गड़न अटल भिहारी वाजपे यान्चा दुखा बदल एक प्रतिक्रिया जानून घेता होत तेनी संपूर्ण जीवन अटल भिहारी वाजपे याना बगत आनी तेंचा वर आधारित जगलेला है टेक्चंद खुबानी हे माजा सो बताईद नमस्कार आज अटल भिहारी वाजपे आपले यामादे नाहीत अतेशे अधरनी विक्तिमा तो आदेशात लोहे गेलेला है काई वाटता तुमाला हिंदी में बलूँगा पहले अटल जी आज हमारे साथ नहीं है ऐसा मुझे नहीं लगता अटल जी के शरीर सिर्फ उनका शरीर हमारे साथ नहीं है उनकी तपस रहा उनका धे उनकी राष्टर भक्ती उनका सामाजे संबंध राजिकिय संबंध उन सब बारतों दगर हम विचार करें तो खाले अटल जी का शरीर हमारे पास हमारे पास अब देश में नहीं है और शरीर दो फिर आना है जाना है मैं ऐसे नहीं मानता का अटल जी हमारे साथ नहीं है अटल जी हमारे साथ पहले भी थे आज भी हैं और भविश में भी रहेंगे अटल जी के बारे में आपके क्या अद्दाश याद है और किस तरह से आप उनके तरफ देखकर जीते हैं अटल जी मेरे लिए एका उतार है उनीज सो सदसस्त पुर्णा के माड़न हाई स्कूल में भारत की एर जनल संग का तीन दिन का अधियोशन था तब मेरी और अटल जी के मुलाकात होई और उस मुड़ाकात में अटल जी का भाषन से में अतना प्रभावी हुआ कि मेरे जीवन की सत्व अनमोर चीज यह अटल जी है उसके बाद 1907 के बाद जो अटल जी का मेरे उपर प्रभाव पड़ा तो मैंने फिर पिछे मुड़ कर कभी नहीं देखा चोवी सो घंटे मेरे ब्रेन में श्रिफ अटल जी और अटल जी अटल जी एक नशा है अटल जी एक नशा है इस नशे की जिसको आदद लग गई उर नशा भरता ही जाएगा है भरता ही जाएगा है तो उननीशो सदसर चड़े कर दो अजार अट्ट्रा इन पचाथ बरसों के कारेकाल में मैंने अनेक अटल जी की सभाएं अटेन करी हैं अनेक जहां कहीं भी अटल जी आते थे भाशन करने के लिए सभा के लिए वहां मैं अपस्थित होता था अपस्थित करने का प्रत्न करता था कई बार उनकी मेरी मुलाकात भयक्तिक मुलाकात हुए कई बार अके ले में एक ही नूम में एक ही पलंग पर उनको मैंने बहुत बारी किसे बहुत नज्जी किसे देखा है मैंने कभी भी उनकी आंखे पूरी आंखे खुली हुई नहीं देखी है सदे उनकी आंखे आधी खुली निद्रास्त निद्रास्त आवस्त हमें देखी है और मानो वो निद्रास्त आवस्ता में जो कुछ बोल रहे हैं वो अपने आप समझने की बात है ऐसे मेरे अटल्दी के पचास वर्षों के कारकार में परस्नल मुरा काते हैं होने के साथ चाथ वो मुझे अपने नाम से चेक्चन खुबानी के नाम से जानते है 1971 के दिल्ली के अधिवेशन में रिककन आई जा बांगलादेश बांगलादेश को मानने तदो बांगलादेश को मानने तदो शिके डिया देश बर से दो लाग कारे करता दिल्ली के पिकेटिंग में आये थे दो लाग कारे करता जब दक हम लोग जेल में भरती होते हैं जेल में कोई जगा होती ही तब तक फ्राल एक एस्टुडियूम ने हमें रखा को पर गांज हम बारा कारे करते थे बारा मतलब आप आटिल जी के साथ थे साथ थे आभी थी हूं तब वो एस्टुडियूम में आटिल जी आये के लगा भी जेलों में तो जगा नहीं रही दो लाग कारे करते हों को जेलों में रखना मूग की बात नहीं उनिस एकतर की बात है फ्राला आपको इस इस्टुडियो में रखा है यह नास्टे के पैकेज आपके लिए आएं पार्टी ने भिजवाएं जब तक जेलों में आपकी रवान की नहीं होती तब तक इस नास्टे कर रीजिए उसके बाद जब पिकेजिंग निकली मोर्चा जिसे कहते है उस मोर्चे में दो लाख लोग नगाज छुष्षी के बहुत सारह कावे करता आ है भारतिय जनशंग के चाहिं में बात कर जहा है नीशित के 10 दो लाख लोग केषरी टोपी में हैं केषरी टोपी में अटल जी के सर के उफर केषरी टोपी नहीं जीप में अटल जी है मगर केषरी टोपी नहीं उसका कारण है कि अटल जी का जो सर है वो लंबा है जो अब लंबे की वजे से कोई ट्रोपी बैठ नहीं नहीं थे उनके सब बसुत अब इमर्जंसी में अटल जी के लिए ट्रोपी बनी के शिरीकरर की और एक कारेकर ता भागते भागते लेकिया है अटल जी पहनी बड़ी बना के लाया हो तो अब आटल जी ने अब मुझे बताईए टेक्चंद खुबानी हे आटल जी ने अतिशे जवल ची वेक्ति महनुन एक तेंची ओलक आहे पन अटल बिहारी वाजपे यानी तेंचा पनपरदानचा काला मदे किमा इतर वेडिस टेक्चंद खुबानी आनना स्वतंतर पत्र व्यभार करेज तेंचा अभीनेंदन वार दिऊसाचा असिल किमा तेंचा घरातल लेका इतर शुबकारी आसतील तेंचा सर्वकारीया ला स्वता अठाल बिहारी वाजपे यानी सुबी संदेश देनाचा काम तेंचा लिखी सर्पा मदे तेंचा स्वक्षर देश challenges तेक्चंद खुबानी आपको आटल भीहारी वाजपेजी ने जो के कोई ख़त कोई मैसेज दिया होगा आपके घर में जो भी शुबकारी हो तो उसके बारे में क्या है उनका क्या है आपके बारे में इस देख लेजे आप हो तो होगे देख लिए ना जब कभी कोई शुबकारे होता है मेरे पास मेरे घर में मेरे फैमिली में सबसे पेदे इन्विटेशन का डाटर जी को भीड़ता हूँ मैं यह उसका प्रूफ है सबसे पेदे मेरे जो इन्विटेशन कार्ड है वो अचादी के पास जाते है उसके बाद बाकी है हर पत्चीर जुसंबर को हर बरस अचादी के जन्म दिन के उपड़क्शन में मैं उनको फैक्स करता हूँ और 27 जुसंबर को उनकी फैक्स निकलती है जो यहां आके मुझे एक तरीक आफसाद मिटती है याद तक कान बहु है क्या है उस दीन क्या रहते हैं अचादी को जन्म दिन का फैक्स बेचता हूँ यह जो है और उनकी जो आर्गनाइजेशन ने इतनी शक्रिया है कि फैक्स बेचते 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 कि दूसरे दिन छोड़के तिसरे दिन उनका लेटर वहां से निकलता है जो तो तिन दिने मुझे यहां पहुचता ही लेटर की कापी है अटल जी क्या आपके साथ एक रिस्ता अच्छा है आप उनकी तरह जीना सीखे है उनकी तरह बोलना सीखते हैं आभी बताते हैं उनीक आवाज में बता रहे हैं तो मुझे आप उनकी बारे में कुई ऐसे वो तो कवी थे बहुत बड़े कवी थे बहुत सारी कवीतां उनके पूरे देश में प्रशिद है तो एक कवीता उनके बारे में कुछ आपको याद है कुछ बता सकते है इस संब्सक्राइब मगर उनके भार्षन के एंड परता सकता हूँ क्योंकि जब कभी मैंने उनके भार्षन सुने भार्षन के एंड में समझता को आखरी में बता हूँ उसके पेले अचाजी की विश्तरित जानकारी में आपको दूँ 1971 के बाद 1945 में जब इमर्जंची आई इमर्जंची के बाद 1977 देश में जनता पार्टी बनी है और जनता पार्टी बनने के साथ साथ बंबई के शुवाजी पार्क में राखों कारे करता है जो हम लोग जूने जनसंग के थे तो अचल जी के जब एक शब्द मुझे याद आ रहे हैं कहने के हमने भारती जनसंग को जनता पार्टी में जोग दिया है भारती जनसंग को जनता पार्टी में जोग दिया है इसके बाद आप कभी हमारे मुझे भारती जनसंग का नाम नहीं सुनेंगे इसमें जनता को आश्वचन देना चाहता हूं अच्छा इसमें ने जनता पार्टी बनी सरकार आएंगी जाएंगी पार्टियां बनेंगी बिक्रेंगी मगर देश आबादित रहना चाहिए जनता पार्टी के विशाजन के बाद 1980 में बंबाई के बांडरा में तिन दिन का भारतीय जनता पार्टी का अधिवेशन मना निर्मी जी हुई भारतीय जनता पार्टी की और उस तिन के आधिवेशन में मैंने और राटन जी को नद्रीक से देखा उस आधिवेशन में बैरिस्टेश, ठागला वगेरे वगेरे बहुत साबे बड़े-बड़े नेजा भी थे हैं संपुर्ण देश के कारेकर्टा भी थे हैं तब मैंने भोच और नजी की से देखा अधिवेशन में अधिवेशन में अधिवेशन में अधिवेशन मेरा नशा भरते गया भरते गया यहीं राजकिया द्योडा हो गए मैं राजकिया ब्योडा ये ब्योरा बनते बनते में उनके भाषणों से प्रभाइद होकर हर छोटी बड़ी सभा में मैं अपना भाषण रखता दुआ हूँ मुझे बुनाते थे उननी सो अच्छेनो कोपर गाम मतजार संगर से भिम्राजी पर्दे खड़े थे और कर्पे निंगा और लास्ट जेन संगम नेर को सभा में अटली आने वाले जे और विन्नोद खना आने वाले जे अलाउंसिंग के बाद पूरे विशे से दो जिस्टिक नगर जिस्टिक नास्टिक जिस्टिक क्योंकि सबकों संगम ने नजिक भी है और फिर अटल जिस्टिक अपने आप में आउता रहे है विन्नोद खना भी उस्टिक में इनपीट से मेंबर आफ पार्लामेंट पंजाब से देखें योग क्या है अब कल को सभा है और आज अटल जी का मेसेज आया शाम जाजू अश्टिक जिल्ला आदेख चेते नगर जिल्ले के आदेख चेते शाम जाजू और अटल जी का मेसेज आया शाम जाजू का कि अटल जी के बड़े भाई आफ हो गए एक्सपायर हो गए अब अटल जी कल की सभाम में आ नहीं सकते अब आप मुझे बताइए कि जो अटल जी एक ऐसी महान विक्ति थी कि सब सारे जितने भी देश के जो पक्ष हैं राज की जो पक्ष हैं इनको इखटा करके वो अपना राजनीती का कारोभार चला थे थे एक सब जग़ पे सब लोगों के मन में वो एक अटल थे तो ऐसे एक महान विक्ति अभी यहाँ अपने से चला गई अपने उनसे अभी नहीं रही तो उनकी बारे में स्रध्धांजली के रूप पर आप दो शब्द कैसे कहेंगे अटल जी नहीं रहे यह मैं तो नहीं मानूँगा उनका शरी नहीं रहा मगर कल भी वह हमाल साथ में थे आज भी हमाल साथ हैं और भविशंबी भी हमाल साथ रहेंगे अगर उनको शर्धांजली के रूप में तो उनको शर्धांजली के रूप में अटल जी के भाशन के एंड जहां कभी भी मैंने सुना है और शर्धांजली के रूप में प्रस्थित करना चाहता हूँ अटल जी अपना भाशन करने के बाद अंतने कहते हैं कि ये संतों की भूमी है ये वीरों की भूमी है ये छट्रबदी शिवाज हिमाराज की भूमी है हिमाराना पिरताप की भूमी है ये ताटा टोके की भूमी है ये गुरु कोविन सिंग की भूमी है हम उन शहीदों का बड़ी जानम व्यर्थ नहीं जाने देंगे व्यर्थ नहीं जाने देंगे उन शहीदों का बड़ी जानम हम जीएंगे दिस मात्र भूमी के देर और अगर जेरुद परिट से मरेंगे दिस मात्र भूमी के देर भालत ये जन्ता पाद जी कि इसी प्रितिका के साथ मैं अपने द्रोशवत पूरे करता हूँ जैहिन दे महाराष्ट्रा अठल बिहारी वाजपे यांचा छबी तोथ आपली प्रतिक्रिया त्यानी वेक्त के लिए किम्ब हुना त्यांचे जे भाषना है त्यान्चा सूरा मधे वेक्त करनारी य्कोपर गाउची एक वेक्ती मज़े ही आपली टेक्चंद खुबाणि आईता आवो टेक्चंद कुबानी याणी फक्त भासनाची फक्त तियांची नकल केली अशातला भागने तियांची संपुर्न जीव ना मदे, प्र gelmiş प्रत्य कार्या मदे, अतल जीन असे अंचिस dauंत्र वेगण स्थान दिला, ते उच्य स्थान होता आन्नमुनन, तियांची घरा तो फोटो तैनी तैन्चा प्रथम दरुष्यनी भागा मदे शोकेश मदे लावलेला है तैचा नंतर तुम्ही या शोकेश मदे तुम्ही भागुशाकता कि अटल बहरी वाचपय यांचा अठवनीं चे वेगुळे फोटो आहे या वेगुळे पदती चाहे तैन्चे वर्ती तुम्ही भागुशाकता है तिता आहे कोपर्या मदे तुम्ही भागा जिते जिते तुम्ही घराचा कोंटे ही काना कोपर्या तुम्ही गेला तर या घरा मदे टेक्चंद खुवानी यांचा घरा मदे फक्ता नि फक्त अटल बहरी वाचपय यांचा प्रतिमा दिस्ता है अपन घरा मदे अनेक देव देवदांची फोटो लावतो स्रध्धामनुन अनेक देवांची फोटो लावतो त्या देवांची संख्या वाडवतो पन इथा स्रध्धामनुन अटल वेयरी वाचपे यांचे फोटो सर्वाधिक आहेत त्यांचा वेगवेल्या अठवनीना उजाला देनारे या प्रतिमा टेक्चंद खुबानी यानी जपल्या आनि टेक्चंद खुबानी यानचा बोरो बरस त्यांचे चिरांजु चेतन खुबानी यानी सुदा वडलांचा वारसा पुडे ठवला तकिम्ब हुना त्या कारिया मदे त्यानी सुधा वाहून गेतल आणी मरुनस कुभानी परिवाराच ये काम अक्षर्षा कवतुकास पोदा है अटल भिहारी वाजपई है आपलात नायेत त्यान्चा आठवनी आशा रूपानी प्रत्ते एक घरा मदे प्रत्ते एक मना मदे जागुरुत रातील ये आशा आहे पन खरोकरस आशे ही रुशित तुल्ले वेक्ति मत्व आश अपल्या मदे नाये तीन वड़ा देशाचे पंत प्रतान जालेले अटल भिहारी वाजपई आज आपल्या मदे नायेत आणि त्यान्चा रधांजली दवाने साटी संपुर्ण देश आश पोड़े है तोई संपुर्ण अविश्य भर आटल भिहारी वाजपई आँचा प्रमाने जगनारे टेक्चान दु खुबानी आँचे सूपुत्र आज माजा सोबत आए चेतन खुबानी त्यानी सुदा आपल्या वडलांचा वारसा पुड़े नेत अस्तानाच आटल भिहारी वाजपई आँचा विचाराची धार तीक कायम ठेवलेली आए आणी महनुनाच संग कारियात असे इलक्यों भाजपचा संपुर्ण कारिया मदे तीक स्वताला वाहून गेटले लेद तेंचा करण आपन जानोंगिवात तेनी स्रध्धान जीलप तेंचा मत काया है आपन तेंचा करण जानोंगिवात काया ही नेमकात अही जे आसे दुख़द वाता वरन जाला तुमच्या मनामदे कायी अटल जी एक व्यक्ति नौच्छून तेक विचार आहेत आणि व्यक्तिजरी संपली तरी विचार हे कदी संपत नसतात तैमल अटल जी ने विचार हे कायाम सोरुपी जो परंत ही स्रुष्टि आहे तो परंत ते अजर आमर होतील तैमल अटल जी अपले तुन गेले असे आमाला आजई वाटत नाई आणि बाविचार देखिल वाटनार नाई शिवाय तैननी देव देश आणि धर्म ये तैंचे जे तत्वा हे तै तत्वा वर आमचे वडिल मान्य टेक चेंजी खुबानी ये आमाला कायम सोर्पी पोड़ चालना साथी जी दिशा देलेली आहे त्यात दुशे ने आमी संपुर्णा खुबानी कुटम्भिय मार्ग दर्शन करिता होत सीन्यूज माराठी साथी शंकर दुपार उड़े सह दीपक जादो कोपरगा जूजने का मेरा कोई रादा न था मोड़ पर मिलेंगे इसका वादा न था रास्ता रोक कर खड़ी हो गई ये लगा जिन्दगी से बड़ी हो गई मौत जिन्दगी से बड़ी कैसे हो सकती है जूजने का मेरा कोई रादा न था पूर पर मिलेंगे इसका वादा न था रास्ता रोपकर वह खड़ी हो गई यू लगा जिन्दगी से बड़ी हो गई मौत की इम्र क्या दो पल भी नहीं जिन्दगी सिल्सिला आज कल की नहीं मैं जीवर जिया मैं मन से मरू भरूँ लौट कर आउंगा कूछ से क्यो डरूँ तु दबे पाउं चौरी छिपे से ना सामने वार कर फिर मुझे आजमा मौत से बेख़वर जिंदगी का सफर शाम हर सुरमई रात बंसी का सफर बात ऐसी नहीं की कोई गम ही नहीं पात ऐसी नहीं कि कोई गम ही नहीं दर्द अपने पराये कुछ कम भी नहीं प्यार इतना परायों से मुझको मिला नापनों से बाकी है कोई गिला हर चुनोती से दो हाथ मैंने किये आधियों में जलाए हैं पुष्टे दिये